हेलो एबरिवन, सृब लोगों को माचिस जलनी की पिछली केमिस्ट्री के बारे में पता है? तो आज हम उसी के बारे में डिसकस करेंगे तो माचिस में आपका जो मैच बॉक्स होता है उसकी स्ट्रीकिं सर्फेस जो होती है, वो रेड फोस्फोरस की बनीवी होती है और जो आपका mastic का head होता है वहाँ पर आपका potassium chloride present होता है साथ में आपका sulfur के compound present होते हैं जो आगे उसको जलने में help करते हैं तो जब आपका mastic का head आपका striking surface से तो आपका जो red phosphorus होता है वो heat की help से convert हो जाता है white phosphorus में और white phosphorus एक pyrophoric material है जो की जलने लग जाता है oxygen के presence में साथ के सा जो oxygen produce होती है potassium chloride से वो क्या करती है further जो sulphide compound है उनको जलने में help करती है और इस तरह से आपकी माचिस जलती रहती है तो यह थी आप chemistry behind the match stick I hope you like it thank you